हाय फ्रेंड, मैं नोमन आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि FreeCharge से अपना मोबाइल फ्री में कैसे रिचार्ज करते हैं। तो चलिए अपना मोबाइल FreeCharge से फ्री में रिचार्ज कर लेते हैं।
तो सबसे पहले आप अपने FreeCharge ऐप को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप FreeCharge ऐप में न्यू अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। अगर आपको FreeCharge में नया खाता खोलना नहीं आता तो कोने में आपको एक कार्ड दिख रहा होगा, उस कार्ड के बटन पर क्लिक करके आप सीख लीजिए हमारी वीडियो देख के कि FreeCharge में न्यू अकाउंट क्रिएट कैसे करते हैं। या फिर वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारी वीडियो देख के सीख लीजिए कि FreeCharge में नया खाता कैसे खोलते हैं। तो आप देख लीजिए हमारा वॉलेट बैलेंस अभी थर्टी वन रुपीज़ यानी इकतीस रुपये हैं और जब हम बीस रुपये का अपना मोबाइल रिचार्ज करेंगे तब हमें बीस रुपये वापस कैशबैक मिल जाएँगे। मतलब हमारा जो वॉलेट बैलेंस है ये इकतीस का ही इकतीस ही रहेगा। तो यहाँ पर नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, होम अकाउंट, नियर बाय और ऑफर्स। ऑफर पर आप क्लिक कीजिए। ऑफर पर क्लिक करने के बाद आप रिचार्ज में जाइए। रिचार्ज में जाने के बाद आप यहाँ पर देख लीजिए बहुत सारे ऑफर कोड आ गए हैं। अब यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल कीजिए तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर एक कोड है एक्समस के नाम से और उसके नीचे लिखा है get flat cashback, get flat rupees twenty cashback on minimum transaction of rupees twenty. मतलब ये कह रहा है कि जब हम बीस रुपए का कम से कम बीस रुपए का रिचार्ज ट्रांजैक्शन करते हैं तो हमें वापस बीस ही रुपए कैशबैक मिल जाएँगे। तो चलिए हम अपना मोबाइल नंबर रिचार्ज कर लेते हैं। यहाँ पर होम का बटन है, होम पर जाते हैं और यहाँ पर हम मोबाइल पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इस जगह हम अपना मोबाइल नंबर डाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप अपना अमाउंट डाल लीजिए। उसके बाद यहाँ पर एक एरो का बटन है, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। तो ये देखिए अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिख जाएँगे। क्रेडिट डेबिट कार्ड से आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से, सेव कार्ड से या फिर यूपीआई से। तो मेरा वॉलेट बैलेंस इकतीस रुपये था तो मैं, मैं अपने वॉलेट बैलेंस से ही कर लेता हूँ। यहाँ पर लिखा है बैलेंस थर्टी वन, इस पर हम टिक कर लेते हैं। यह अभी अनचेक है, इसे हम टिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम एक प्रोमो कोड डाल लेते हैं। यहाँ पर प्रोमो कोड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम एक प्रोमो कोड डाल लेते हैं जो वहाँ पर लिखा हुआ था एक्स मस। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई का बटन है, अप्लाई कीजिए आप। तो ये देखिए नीचे लिखा है Xmas has been applied, please pay using debit credit card net banking F C balance and UPI once per user unique mobile number C C D C. मतलब ये कह रहा है कि अगर आप नेट बैंकिंग से करते हैं, डेबिट क्रेडिट कार्ड से करते हैं, FreeCharge के बैलेंस से करते हैं या यूपीआई से करते हैं, तब आपको कैशबैक मिलना ही मिलना है और ये ऑफ़र कोड हर यूज़र पर चलेगा। अब यहाँ पर ओके करते हैं इसे। अब यहाँ पर नीचे लिखा है पे ट्वेंटी यूजिंग बैलेंस, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। अब ये लोडिंग हो रही है। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा है रिचार्ज सक्सेसफुल और उसके नीचे लिखा है with this transaction you can select free coupons worth rupees hundred और उसके नीचे लिखा है your cashback of twenty successful. मतलब हमने जो बीस रुपए की ट्रांजैक्शन की थी, बीस रुपए का हमने जो अपना मोबाइल रिचार्ज किया था, रिचार्ज करने के बाद हमें बीस रुपए कैशबैक मिल गए हैं। अब हम अब हम अपना वॉलेट बैलेंस देख लेते हैं, हमारा थर्टी वन रुपीज़ ही होना चाहिए। तो ये देखिए हमारा वॉलेट बैलेंस बिल्कुल भी नहीं कटा, यहाँ पर इकतीस के इकतीस ही रुपए हैं। मतलब जो हमने ट्रांजैक्शन की थी, बीस रुपए का हमने मोबाइल रिचार्ज किया था, उसके बाद हमें बीस रुपए कैशबैक मिल गए हैं। तो इस तरीके से आप भी अपना मोबाइल रिचार्ज फ्री में कर सकते हैं।
Get, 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 get low when the whistle go.